मौहरम का तेहार शांतिपुर्ण तरीके से संपन कराने को लेकर पुलिस अधिक्षक अभेवरताप सिंग के निर्तिर्थव में शांति मीटिंग का आयोजन किया गया। इस दोरान बैठेंग में पुलिस अधिक्षक ने कहा कि ताजिया निकालने में प्रसाशन किसी भी प्रकार की बाधान नहीं आने देगा लेकिन कानून से खिलवार करने वाले को बक्षान नहीं जाएगा। पहली की भाती इस बार भी नगर की सफाई व्यवस्था विचली के तारों को उचा कराया जाए। साथ ही पानी की व्यवस्था जगे जगे सडकों में गड्धू को भरवाया जाए। इस दोरान स्पी अभे सिंग ने कहा कि काशीपूर कौमी एकता का गुलदस्ता है। जिस तरीके से हिंदू-मुस्लिम एकता का प्रतीक काशीपूर हमेशा रहा है। इसी प्रिकार इस बार भी तेवहार को बहुत शांती पूर तरीके से मनाया जाए। उन्होंने कहा कि पुलिस प्रिशासन हमेशा आपके साथ है। व्यवस्था खराब करने वाले व्यक्तियों को किसी कीमत पर बक्षा नहीं जाएगा। सफाई व्यवस्था और तारों को उंचा करा दिया जाएगा। ताकि ताजिये के लिए बाधना उत्पन हो। यह विरस्था काई है कि हमारे कर मेहंदी का मलाब का प्रोग्राम है, वो वो कल साम 6 वजी से बाधना चोगी से होते हुए, पंजाबी सराय में खरा होकर के मेहार मेहंदी का मलाब होको है। दस तारीक को जो है सभी लोग छे वजे अपने ताजिय दे करके परभला मैदान जाएंगे जो रात को चाहएंगे चल करके दस वजे तक फारिक के जाएंगे प्रतेक वर्ष के बात इस वर्ष भी महरम के तरवार में ताजिय दाजियूस निकाला जाता है उसके समय आजसान के कमिटी के लोग है इसमें जो सम्मानित नंबर है इंके दोरा इंतजामों के संपन में आउड़त कराया गया वियत परशों में क्या क्या नोवस्ताय रहे हैं इस वर्ष ताजिय के हाई खुरूट और अन्य सुरक्षा इंतजामों के लिए व्यापप ग्रूप से चर्चा की गएंगा इंतजामिया कमेटी के लोगों ने कुछ समस्याओं से अवगत कराया है कुछ जगा पे नए निर्मान ही है कुछ जगा पर ने निर्मान है कुछ आप देख नहीं है तक अल्यूँ